हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं आपकी worksheet number 20 के बारे में। हिंदी विषय की एक कक्षा छः की आज की तिथि क्या है चौदह नौ दो हज़ार इक्कीस। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस वर्कशीट को शुरू करने से पहले बच्चों मैं आप सभी को एक बात बता दूं कि लास्ट वीक के जितने विनर हैं सभी को हमने क्या गिफ्ट दिया हुआ है, ठीक है। उनकी वीडियो भी पब्लिश की है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में या चैनल में जाकर। इसके बाद और एक और बात बताऊं, इस वीक भी कॉन्टेस्ट ओपन है, यदि आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना चैनल को। हो सकता है इस बार के विनर आप हो जाओ, ठीक है। तो संडे को विनर का अनाउंसमेंट होगा, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना, ठीक है। मंडे से सैटरडे तक की सभी वीडियोस में अपनी। तो आइए देखें इसमें क्या बोला गया है। प्यारे बच्चों, आज हम लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त पढ़ेंगे। इस कथा में दो बच्चों के मनोवैज्ञानिक को बड़े सुंदर ढंग से चित्रित किया गया है। दोनों चिड़ियाओं के दोस्त थे, किंतु नादानी से गलती कर बैठते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं, ठीक है। इसमें क्या दिया गया है, देखिए दिया गया है केशव के घर में कार्निस, ठीक है, कार्निस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडा दिए थे। केशव और उसकी बहन श्याम श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहां जाते देखा करते थे। सवेरे दोनों आंखें मलते हुए कार्नस के सामने पहुंच जाते थे और चिड़िया और चिड़ और चिड़िया दोनों को बैठा पाते थे। उनको देखने में बच्चों को ना मालूम क्या मज़ा मिलता था। दूध और जलेबी की सुध भी ना रहती थी। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते थे। अंडा कितना बड़ा है, किस रंग का है, कितने होंगे, क्या खाता होगा, इस इनमें से बच्चे किस तरह निकलेंगे, बच्चों के पैर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा होगा। लेकिन इन बातों का जवाब देने का कोई देने वाला कोई नहीं था। ना अम्मा को घर के कामों काम धंधों से फुर्सत थी, ना बापूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करते और दिल से दिल को तलाश दे दे तसल्ली क्या है तसल्ली दे देते, ठीक है। आगे देखो बच्चों क्या बोला गया, केशव की बहन का क्या नाम था। तो केशव की बहन का नाम क्या था, तो लिखो बच्चों आप सभी, केशव की बहन का, चलो मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ इसे, ठीक है। तो बेटा पहले प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, केशव की बहन का नाम श्यामा था। चलो अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। कार्निस शब्द का अर्थ क्या है। तो कार्निस शब्द का मतलब होता है बेटा दीवार का एक वह भाग जो क्या है ऊपर की ओर हो और सुंदर आकृतियां उस पर क्या हो बनी हो या सुंदर चीज़ें बनी हो। तो मैं इसको क्या करता हूँ आपको लिखकर दिखा देता हूँ। तो बेटा इसका उत्तर आप लिख लो, इसका उत्तर लिखो कि दीवार के ऊपरी भाग में सुंदरता के लिए एक बाहर की ओर निकला हुआ थोड़ा सा अंश क्या कहलाता है, वो कहलाता है बच्चों कार्निस, ठीक है। क्या कहलाता है, कार्निस कहलाता है।
ठीक, चलो आगे देखते हैं क्या दिया गया है। अगला प्रश्न बच्चों क्या है, सुबह उठते ही केशव और उसकी बहन दोनों क्या करते थे? तो बेटा दोनों क्या करते थे, ऊपर ही देखो दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, सवेरे दोनों आंखें मलते हुए कार्निस के सामने पहुंच जाया करते थे और चिड़ी बैठकर चिड़िया को देखा करते थे, ठीक है। चिड़ और चिड़िया दोनों वहाँ बैठे पाते थे, ठीक है। यह देखने में दोनों बच्चों को पता नहीं क्या मज़ा। यहाँ से आप यहाँ तक लिख देना, ये उत्तर नंबर आपका क्या हो जाएगा बच्चों, उत्तर नंबर आपका जो है तीन हो जाएगा, ठीक है। इतना लिख लेना आप। इसके बाद क्या है, देखो आगे क्या दिया गया है, केशव और श्यामा। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, केशव और श्यामा के मन में क्या-क्या सवाल उठते थे? इसका उत्तर भी आपको ऊपर ही मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखो लिखा है, दोनों के दिल में तरह-तरह के सवाल उठते थे। अंडा कितना बड़ा होगा, किस रंग का होगा, कितने होंगे, क्या खाता होगा, बच्चे कैसे निकलेंगे, किस तरह निकलेंगे, बच्चे के पैर कैसे होंगे, कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है, ठीक है। और ये क्या है कि इन लोगों के मन में सवाल उठा करते थे, ठीक है। तो आप यहाँ से पूरा यहाँ तक लिख दोगे, ये क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर आपका बेटा चार हो जाएगा, ठीक है। उत्तर नंबर क्या हो जाएगा, ये चार हो जाएगा। इसके बाद क्या है बच्चों, इसके बाद देखो दोनों बच्चों के आ, आपस में ही सवाल जवाब देकर अपने दिल को तसल्ली क्यों देते थे, ठीक है। तो इसका उत्तर जो है बच्चों मैं आपको लिख कर दिखाता हूँ कि इसका उत्तर क्या होगा। तो बेटा इस प्रश्न का उत्तर आप लिख लो, ठीक है। केशव और श्यामा दोनों आपस में ही सवाल जवाब कर कर अपने दिल को तसल्ली दे देते थे, क्योंकि उनके प्रश्नों का उत्तर देने वाला कोई नहीं था। ये इसका क्या हो जाएगा बेटा, उत्तर हो जाएगा। चलो आगे देखते हैं आपकी वर्कशीट में क्या दिया है। तो बेटा आगे आपकी वर्कशीट में यहाँ पर क्या है, लिंग बदलिए दिया गया है, ठीक है। जैसे बहन का क्या हो जाएगा, बहन का हो जाएगा बच्चों भाई, ठीक है। बच्चा का क्या हो जाएगा, बच्ची हो जाएगा, ठीक है। बच्चे का क्या हो जाएगा, बच्चा जो लिखा है वो क्या हो जाएगा, बच्ची हो जाएगा। इसके बाद पिता का क्या हो जाएगा, माता हो जाएगा, ठीक है। पिता का क्या होगा बेटा, पिता का होगा माता। चिड़ का क्या हो जाएगा बेटा, चिड़िया हो जाएगा। चिड़ का क्या हो जाएगा, ठीक है, चिड़ का हो जाएगा इसमें चिड़िया। लिखो यहाँ पर चिड़ होता है, हिंदी में बोलते हैं, मतलब लिंग में जो पुरुष लिंग होता है उसको बोलते हैं चिड़, और जो स्त्रीलिंग होता है वो चिड़िया हो जाता है। श्याम का क्या हो जाएगा बेटा, श्याम का हो जाएगा श्यामा, ठीक है। श्याम का क्या हो जाएगा, श्यामा। और दादा का क्या हो जाएगा बेटा, दादा का हो जाएगा दादी, ठीक है। तो इसे आप लिख लेना। आपके ये क्या है, लिंग परिवर्तन भी हो गए हैं। आपकी वर्कशीट क्या होती है ये वाली यहीं समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी बेटा कमेंट कर कर जरूर बताना, वीडियो लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल सब्सक्राइब करना और कोशिश करना कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर पाओ। धन्यवाद बच्चों।